आरोग्य जागरुती आरोग्य जागरुती में फिर से एक बार आपका स्वागत दोस्तों, हमिशा के तरह हम एक स्पेशलिस्ट के पास जाते हैं आज हम आप पहुचे हैं नागेशवरवाडी आउदूत होस्पिटर स्कीन लेजर स्पेशलिटी किलिक के पास जिसके संचलक है डॉक्टर परिशिक साथ पूते साथ इन्से हाम जयाज़ करेंगे कि फंगल इंफेक्षिन क्या होता है आज देखा गया है कि फंगल इंफेक्षिन की तादा दिन बदिन बढ़ते जा रही है इसके बारे हम चर्चा करेंगे मैं डॉक्टर परिशित साथ्पिते सर्जिक साथ मैं डॉक्टर परिशित नंदकुमार साथपुते मैं पिछले चार सालों से नागे शर्वाडे औरोंगबाद में अधु स्कीन केर एंड लेजर क्लिनिक यहां पर तौचा रोग सौंदर समस्या और गुपतर रोग तद्या यह इस प्रकार से में यहां पर प्राक्टिस कर रहा हूं तो एक फंगस इंफेक्शन जिसे हम दाद बोलते हैं या इंगलिश में उसको टीनिया इंफेक्शन बोलते हैं महराठी में इसको गच करना बोलते हैं फंगस नाम के जनतों से होने वाली एक तवचा की बीमारी है और यह बीमारी स्विफ तवचा के उपर के ही सतय पर रहती है यह बीमारी तवचा में इसलिए होती है क्योंकि तवचा की उपर की जो सतय रहती है वही इस फंगस का खाद दे रहता है तो यह बीमारी यह फंग फैलते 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 पूरे शरीर और जिसम पे फैल जाती है तर फंगल इंफेक्शन के क्या कारण हो सकते हैं फंगल इंफेक्शन के कारण जो होता है वह सबसे एक प्रमुक कारण ही कि अपने घर में किसी को अगर फंगल इंफेक्शन हुआ तो उस इंसान से पूरे परिवार में ये fungal infection हो जाता है उसका में कारण होता है कि हम अगर उस व्यक्ति के अगर हम कुई कपड़े इस्तेमाल वगरे कर रहे हो तो ये infection उसके साथ दूसरे परिवारों को फेल जाता है जैसे कपड़े अगर साथ में दो दिये या उनके कपड़े वगर हमने इस्तेमाल कर दिये या अगर उस व्यक्तिन अगर उनके चट्टों को अगर हाथ लगाए रोई हाथ अगर किसी को लग गया तो उसके कारण भी ये फेल जाता है पूरे परिवार में इसके आलब अगर एक बार फंगल इंफेक्शन आपको हो गया और ये इंफेक्शन के आपने दावाई अगर ट्रिट्मेंट पूरी बरबर नहीं ली तो भी ये इंफेक्शन हमारा दूसरे लोगों को ये फेल सकता है और ये फंगल इंफेक्शन काड़ी अगर हमने खुद के साफ साफ नहीं रखी मलब हमारे रोज का नहाना होगा या कपड़े में पहन और स्वच्छा कपड अगर हमने पेहन लिये साफ सुत्रे तो यह फंगल इंफेक्शन होता नहीं ज्यादा तर यह फंगल इंफेक्शन होस्टेल में या जो रूम में रहने वाले लोगों में पाया जाता है कि जो कभी-कभी उनके गड़ बढ़ के कारणू कभी कपड़ के द या अपने उंगलियों के दो बीच के हिस्से हो गए उसमें यह फंगल इंफेक्शन वहां पे स्टार्ट होता है पसीने के कारण जो जनतू रहता उसको बढ़ने में मदद मिलते और यह फंगल इंफेक्शन वहां से फेल जाता है fungal infection और psoriasis इसमें मतलब difference क्या है और इस कैसा समझना चाहिए के fungal infection है या psoriasis की ही है देखे fungal infection यह एक infection की बीमारी है जो बुर्शी या fungus से होने वाली बीमारी है और यह बीमारी जो हमें ज्यादा तर अपने जो body की folds रहते हैं वही पर पाया जाते हैं जैसे हमारे underarms हो गए उंगलियों के बीच में हो गए या अपने groins जांगों में हो गए जहां पर body fold पसीना ज्यादा है वहां पर हमें fungus infection मिलता है और psoriasis यह psoriasis एक skin की चलने वाली लंबी चलने वाली बीमारी रहती है जिसको हम inflammatory disease बोलती है यह psoriasis उसकी बीमारी है इस बीमारी हमें चट्टों पर ज्यादा से उसके बीमारी जहां पर हमारे हड्डियां आती है हड्डे के नोक जहां पर रहते हैं जहां body पर वही पर इसके चट्टे मिलते हैं फंगस के चट्टे जो रहते हैं वह border रहते हैं उनको लाल कलर की और बीच में बहुत बार बीच में वह चट्टे क्लियर रहते हैं तो psoriasis बीच में clear ने तो psoriasis पूरी तरह से मोटाई चमड़े हो जाते हैं उसमें से जादा अपने चिलके वगरे जाज़ा निकलते हैं यही उसमें difference है लेकिन ऐसा है कि कभी-कभी जो psoriasis कि हम medicines लगा दे तो उसके कारण भी कभी-कभी fungus infection हो सकता है लेकिन फंगस से या सोर इससी से ये infection हमें मतलब अगर है इसका confusensive जिनके पास degree वाले योग के degree जो रहती है वही तवचारोग तदने आपको इसके बारे में difference कर सकते हैं क्योंकि आजकर हर भी चट्टा होकर कोई दूसरी आगर तदने छोड़के आगर किसी के बाद भी चलेगे तो वह आपको कोई भी steroid cream लगा देंगा और गलती सा अगर फंगस infection होगा है तो ये double होने के chances है सर फंगल infection के रोग्तरम के लिए क्या करना चाहिए या फिर हमारे नाग्रिगों को आप क्या संधज देना चाहिए कि अाइ सबसे पहले फंगल इंफेक्शन अगर आपको लग रहा है कि आपको को हुआ है सबसे पहले एक चीज करने आपको ट्रिट्मेंट जो है वो योगे तूचारोक तद्द्द्द्द्ध से लेना है और उन्होंने जितने दिन तक आपको गोल्यों को कोर्स दिया है और ज क्योंकि यह infection अगर ठीक नहीं हुआ तो आपके साथ-साथ आपके परिवार को भी पूरे तरह फेल जाता है और फिर यह सब परिवार को treatment लेना पड़ सकता है तो सबसे पहले एक ही चीज करने है आपको चट्टा लग रहे है और आपको लग रहा है कि यह थोड़ी पार्टस रहते बॉडी फोल्ट्स रहते हैं उनको हमेशा सुखा रखना चाहिए और आपको अगर पसीना ज्यादा हो तो आपको कपड़े कम से कम दो बार लगाना चाह तो उसका असर अच्छे से हो जाता है और जो हम मलम लगाने को जो हम सजेस्ट करते हैं वह मलम आपको आपका चट्टे जाने के बाद भी कम से कम दस दीन या दो हफते तक आपको continue रखना है उस जहां पर आपको यह बीमारी हो यह चट्टो पर उनको आपको नाकों से खुजा उसका नहीं है आपको जो आपके इनर वियर से उनको अंदर से इस्तरी करना है इस्तरी नहीं करना हुआ तो अभी आपको नहीं हुआ तो कम से कम दूप में उसको 4-5 घंटे उल्टा करके सुखाना है अगर आपको कोई दूसरी कुछ गोलिया दवाई चालू है समझो diabetes है ब तो उनको बारे में आपको डॉक्टर को जानकर ही दिनी पड़ती है और खाने में हम परेज इतना ही बोलते हैं कि आपको थोड़ा सा वजन वगर्डे कम रखना है यह देखा जाते हैं, अगर आपको ओबे सीट रही वजन जादा रहा तो यह पसीन जादा आना इंफेक्शन होने के बाद उस आदमी की जो जो संपर में कपड़ा आते उसको एक बार कड़ी धूप में दिखाना है और सबसे इंपोर्टेंट शीज यही है कि कुछ भी स्टिरोइड का क्रीम तो बिलकुल इसमें आप भले आपको डॉक्टर से आपको यह तोचा रखतने से नहीं आपको फरक में तो आप दूसरे तोचा रखतने के पास जाए लेकिन आपको स्टिरोइड क्रीम कभी भी बूला तो उसको लागाना नहीं है स्टिरोइड क्रीम का हमने अब भी हमारी जो इंडियन असोशेहर और डर्मेटलोजी वेनरो राश्ट और लेप्रोलोजी जो हमारी नैस्टन लेवल की जो तोचा रखतने की एक जो संगटना है उन्हें भी हमने सरकार से एक अरजी किये और कोट में हमारे केसे चाले है कि जो स्टिरोइड क्रीम पे है उनको बैन लगना चाहिए क्योंकि ये स्टिरोइड क्रीम से ये मसला दिन बाद दिन बहुत पेचीदा होता जा रहा है ये बीमारी ठीक करने बहुत टाइम लग रहा है इसलिए श्टिरोइड क्रीम का इस्तेमल आपको करना नहीं चाहिए